आजकल ना एक वीडियो काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रही है ऑन social media जिसमें दिखाया गया है about the recent ICAI campus placements जो कि Delhi center पर हुए थे। इतनी ज़्यादा भीड़, इतना mismanagement उसमें दिखाया गया है, मतलब लिटरली बच्चे ज़मीन पर बैठे हुए थे, लंच में इतनी ज़्यादा भीड़ थी और कैंडिडेट्स गेट के बाहर अपने सीवी लेकर खड़े थे कि कोई हमारा रिज्यूमे ले ले और हमें अंदर एंटर करने दे फॉर इंटरव्यू। इतना सारा नेगेटिविटी इसमें आपको देखने को मिलेगी, मतलब जो बच्चा सीए करना चाहता है या फिर ऑलरेडी कर रहा है ना, I think उसके लिए डेफिनेटली बहुत ही हॉरिफाइंग सीन्स रहे होंगे वो। And to be honest guys, जब मैं वो वीडियो देख रही थी ना तब मुझे भी फ्लैशबैक्स आने लगे थे, because जब मैं सीए बनी थी तब भी कुछ ऐसा ही नज़ारा था। मैं सीए बनी थी इन अगस्त 2019 और मेरे कैंपस हुए थे इन अक्टूबर 2019, तब भी कुछ ऐसा ही नज़ारा था जहाँ पर इतना ज़्यादा क्राउड था, mismanagement था और not just in campus placement but even in convocation as well. मतलब हमारे जो कॉन्वोकेशन सेंटर था ना दिल्ली में, इतनी ज़्यादा भीड़ वहाँ पर थी, इतना mismanagement वहाँ पर हुआ था, मतलब thousands and thousands of fresh chartered accountants वहाँ पर मुझे देखने को मिले और मुझे ऐसा फील होने लगा कि यार वैसे तो हम बोलते हैं कि इतने कम बच्चे पास होते हैं सीए में, बट यहाँ पर देखो इतने सारे बच्चे सीए बनकर आए हैं, मतलब क्या सच में सीए की वैल्यू अब है या नहीं। मुझे भी उस टाइम पर ये चीज़ महसूस हुई थी, बट हम इमोशनल नहीं हो सकते। और बेस्ड अपॉन my experience आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कुछ facts, कुछ लॉजिकल facts जिसको जानने के बाद, समझने के बाद ही आप एक्चुअल में सही पिक्चर देख पाएंगे। तो फाइनल कंक्लूजन तक पहुंचने से पहले ना गाइज इस वीडियो को एंड तक देख लीजिएगा, because आपका रियलिटी चेक जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जो कि मैं टाइम टू टाइम भी आपके साथ शेयर करती रहती हूँ। सो the first thing, वो जो वीडियो आपने देखी थी ना वो Delhi center की थी, which is the second biggest center in India. जो फर्स्ट है वो मुंबई सेंटर आता है, then second number पर आता है हमारे Delhi center. And Delhi center में भी आपको सिर्फ दिल्ली के ही स्टूडेंट्स नहीं मिलते हैं, पूरा नॉर्थ इंडिया आपको वहाँ पर देखने को मिलता है। वहाँ पर बच्चे आए हुए from J and K, Punjab, Haryana, Rajasthan and even UP, Chhattisgarh and even Madhya Pradesh भी बहुत सारे बच्चे आपको वहाँ पर देखने को मिलते हैं। ऑल दो स्मॉल सेंटर्स भी हैं, बट लोग ज़्यादातर बिग सेंटर्स को ही प्रेफर करते हैं, तो वो बिग सेंटर में ही जाते हैं। तो इन सारे स्टेट्स के बच्चे आपको ज़्यादातर Delhi center पर ही देखने को मिलते हैं, ठीक है। एंड not just that, वहाँ पर सिर्फ वही बच्चे नहीं होते जिनके पास जॉब नहीं होती। गाइज मैं यहाँ पर आपको एक रियलिटी चेक देने वाली हूँ। जब मैं भी कैंपस में गई थी ना तो मेरी काफ़ी सारे लोगों से बात हुई थी एंड मुझे पता चला था कि वहाँ पर इतने सारे बच्चे ऐसे थे ना जिनके पास ऑलरेडी 2 से 3 जॉब ऑफर्स हैं, बट फिर भी वो कैंपस में आए हुए थे। बहुत सारे बच्चे ऐसे भी थे जो ऑलरेडी वर्किंग थे, जो ऑलरेडी काम कर रहे थे, जॉब कर रहे थे, बट स्टिल वो कैंपस में आए थे। मतलब ऐसा नहीं था कि जो भी बच्चे आपको वहाँ पर दिख रहे थे they are all unemployed. बहुत सारे बच्चे जस्ट एक्सपीरियंस लेने आए थे कैंपस का, टू सी अगर वो बेटर पैकेज ले सकते हैं from the campus, because campus में कंपैरेटिवली आपको स्लाइटली हायर सैलरी ऑफर हो जाती है।
तो इसलिए बच्चे उसका फ़ायदा उठाना चाहते हैं। तो जिनके पास जॉब ऑफर्स भी होते हैं या फिर ऑलरेडी जिनके पास जॉब भी होती है वो भी कैंपस में आपको आते हुए मिलते हैं। एंड दूसरी चीज़ गाइज, जब आप इस कोर्स में एनरोल करते हैं ना तो icai ये गारंटी नहीं लेता है कि वो आपको जॉब दिलाएगा इन कैंपस प्लेसमेंट्स इटसेल्फ। ये कहीं पर भी मेंशन नहीं है और आपको ये चीज़ पता भी होनी चाहिए। तो ऐसा नहीं है कि जस्ट because आपने सीए में एनरोल कराया है तो ये icai की रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाती है कि आपको वो जॉब दिलाए। ठीक है, आपके पास ऑफ कैंपस भी बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं जिसके लिए आपको टाइम टू टाइम अप्लाई करते रहना चाहिए। बहुत सारे लोग करते हैं, अगेन जो मैंने पहली चीज़ बोली, लोग ऑफ कैंपस जॉब ऑफर्स लेके बैठे होते हैं but still they come into campus just to see, just to experience the campus placements. And तीसरी चीज़ जो मैंने उस टाइम पर एक्सपीरियंस करी थी, हम सबको लगता है ना यार सी इतना टफ कोर्स है, मतलब हम इतनी मेहनत करते हैं फिर भी icai में पास नहीं करता। बट उस टाइम पर मुझे रियलाइज़ हुआ जब मैं कैंपस में गई कि भाई it's important to restrict the results. क्यों icai ऐसा करता है, क्यों रिजल्ट्स को रिस्ट्रिक्ट करता है? Because there is a reason. अगर हम अपना रिजल्ट 40% 50% निकालेंगे तो ये जो आपको वीडियोस देखने को मिली है ना, इससे कई ज़्यादा हॉरिफाइंग वीडियोस आपको देखने को मिलेंगे बाद में। To maintain the value and the dignity of this profession उनको अपने रिजल्ट्स को रिस्ट्रिक्ट करके रखना पड़ता है। जो रिसेंटली अभी जो, अ, रिजल्ट्स आए थे उसमें I think जो सीए फाइनल में काफ़ी अच्छा रिजल्ट आया था, that is why आपको ऐसी वीडियोस देखने को मिली जहाँ पर बहुत सारे बच्चे फ्रेश चार्टर्ड अकाउंटेंट्स आपको देखने को मिले। तो इन फैक्ट्स को सुनने के बाद I know आपको लग रहा होगा कि मैं तो भैया icai की साइड ले रही हूँ या फिर मुझे कुछ बेनिफिट होने वाला है वीडियो को डालने के बाद, बट ऐसा कुछ भी नहीं है। I am always unbiased. मैंने सीए के रिगार्डिंग आपके साथ पॉजिटिव चीज़ें भी शेयर करी हैं, मैंने सीए के रिगार्डिंग आपके साथ नेगेटिव चीज़ें भी शेयर करी हैं। एक चीज़ जो मुझे लगी हमेशा, मेरे टाइम पर भी लगी और इस टाइम पर भी लगी कि डेफिनेटली mismanagement है, एक बहुत ही बड़ा स्कोप है इंप्रूवमेंट का, जिसकी तरफ icai को डेफिनेटली कदम उठाना चाहिए। अगर उनको दिख रहा है कि इतने सारे बच्चे आ रहे हैं कैंपस में, then at least कुछ तो उनको स्टेप्स लेना चाहिए कि you know ऐसी पिक्चर बाहर ना आ जाए, because obviously आपके प्रोफेशन जो है वो दूसरों के सामने डिग्रेड होता है। And as candidates I would say कि don't completely rely on campus placements only, try for off campus as well. There are enough jobs in the market, you just need to step out. ठीक है, सिर्फ कैंपस पर रिलाई ना करें। यस, मैंने बहुत सारे वीडियोस में बोला है कि ऑलवेज ट्राई फॉर कैंपस, जो कि मैं अभी भी बोलूँगी, ट्राई करो कैंपस के लिए, बट इट्स not कि अगर कैंपस में जॉब नहीं मिली तो भैया फिर तो जॉब मिलनी ही नहीं है। नहीं भैया, ऑफ कैंपस बहुत सारी जॉब्स होती हैं, आपको ट्राई करना पड़ेगा। You have to be proactive. Naukri dot com पर जाकर अपना प्रोफाइल बनाओ, Linkedin पर अपना प्रोफाइल बनाओ, एंड नॉट जस्ट प्रोफाइल बनाओ, अपने रिज्यूमे अपलोड करो and then start applying for jobs actively. Even LinkedIn पर आप एच आर्स को कनेक्शन भेज सकते हैं, जिस भी कंपनी में आप काम करना चाहते हैं उनके एच आर्स को आप अपने, अ, you know connection request भेजिए, देखिए कि कहीं पर, अ, इंटरव्यूज़ हो रहे हैं या फिर वॉक इन ड्राइव्स रन हो रही हैं, वहाँ पर जाइए। So you have to be proactive. Even जब मैं भी सीए बनी थी ना, तो ऐसा नहीं था कि मुझे एक ही इंटरव्यू के बाद जॉब मिल गई थी, मुझे भी 3 से 4 इंटरव्यूज लगे थे to get my final job. और लोगों को टाइम लगता है, इंटरव्यूज आपको देते रहना पड़ता है।
मुझे तीन से चार इंटरव्यूज़ देने पड़े, मे बी आपको पाँच से छः, सात से आठ देने पड़ सकते हैं, डिपेंड्स अपॉन कि आपकी परफॉर्मेंस कैसी रही है इंटरव्यूज़ के दौरान, ठीक है। तो इतना टाइम भी लग जाता है, मे बी एक महीना नहीं मिलेगी आपको, दो महीना नहीं मिलेगी, तीसरा महीना तो जाके मिलेगी ना। So you have to be proactive in this. So yes, this is all about this video. I know मैंने वीडियो उस क्लिप को देखकर स्टार्ट करी थी, बट then एंड में आते आते मैं कहीं और ही ट्रैक पर चली गई, but it was all just to guide you कि आप सिर्फ इन वीडियो को देखकर एक साइड नहीं सोच सकते, आपको दोनों पहलू समझने पड़ते हैं। काफ़ी बार ऐसा होता है ना, एंड मोस्टली तो होता ही social media पर, जो आपको दिखता है ना एक्चुअल में वो होता नहीं है, और अगर होता भी तो आधी सच्चाई उसमें होती है। तो आपको खुद के भी लॉजिक्स लगाने पड़ते हैं, सिर्फ इमोशनल होकर हम कुछ भी कहीं भी नहीं पहुंच सकते, ठीक है। And you are going to be professional, तो आपको कहीं ना कहीं लॉजिकली भी सोचना पड़ेगा, ठीक है गाइज। तो this is all about this video and I hope कि आपको आज की मेरी वीडियो हेल्पफुल लगी होगी एंड मे बी शायद आपका स्ट्रेस थोड़ा कम हुआ होगा। अगर थोड़ा भी हुआ हो देन लाइक कर देना गाइज, इसको शेयर कर देना। एंड जो भी आपके जो फ्रेंड्स वगैरह हैं या फिर जिनको आप जानते हैं जो कि परेशान हो रहे हैं इस वीडियो को देखने के बाद, उनके साथ ये वीडियो ज़रूर शेयर कर दीजिएगा, मुझे बहुत अच्छा लगेगा। और कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा कि आप इस वीडियो से रिलेट कर पाए या नहीं, ठीक है। तो yes, with this I will meet you in my next video and this is Azfar Khan signing off. Bye.